Hey guys, welcome back to the video. And यहाँ पे हमारे पास पोर्टफोलियो है ए ए मोटिवेशन का, double A motivation, A two motivation, क्या बोलूँ मैं, वही है ए ए मोटिवेशन लिखा है। चलिए देखते हैं। Please review my S I P portfolio. S I P करते हैं। I C I C I Prudential technology fund five hundred rupees, Canara Bank blue chip equity one thousand, Parag Parikh flexi cap twelve hundred, P G I M India mid cap opportunity fourteen hundred and Axis small cap eighteen hundred. Suggest me good things and more two thousand invest करना चाहता हूँ, और कोई फंड लूँ या इसमें से कौन सा फंड में अमाउंट इंक्रीज करूँ, प्लीज़ गाइड। चलिए, तो ये क्वेश्चन है इनका एंड सारी चीज़ों के बारे में इनको रिप्लाई करते हैं। सबसे पहले फंड कैसे हैं, कौन से हैं, देख लेते हैं। ICICI technology fund tech sector का फंड है, बढ़िया परफॉर्मिंग फंड है, कंटिन्यू कर सकते हैं। Canara bank blue chip equity, ये भी Large Cap में अच्छा परफॉर्मिंग फंड है। फ्लेक्सी कैप में पराग पारिख बढ़िया परफॉर्मिंग फंड है। मिड कैप में पीजीआईएम भी बढ़िया परफॉर्मिंग फंड है एंड Small Cap में एक्सिस भी बढ़िया परफॉर्मिंग फंड है यहाँ पे। तो फंड्स तो आपने सारे ही अच्छे सेलेक्ट किए हैं। अभी देखो जैसे क्या है यहाँ पे कि एक Large Cap फंड है, एक मिड कैप फंड है, एक Small Cap फंड है और साथ में एक फ्लेक्सी कैप फंड ऐड किया है। एंड क्योंकि इनको टेक्नोलॉजी सेक्टर पे बिलीव है इसलिए टेक फंड भी ऐड किया है। अब देखो क्योंकि इन्होंने यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा फालतू का फंड ऐड नहीं किया है, नॉर्मल एक Large Cap ऐड किया है, एक मिड कैप ऐड किया है, एक Small Cap किया है एंड फ्लेक्सी कैप किया है। अब यहाँ पे इनके पास आज़ादी है, ये चाहे तो Small Cap में एक्सपोजर बढ़ा सकते हैं, चाहे तो मिड कैप में एक्सपोजर बढ़ा सकते हैं, चाहे तो Large Cap में बढ़ा सकते हैं, क्योंकि तीनों इन्होंने अलग अलग ऐड किया है। साथ में एक फ्लेक्सी कैप अटैच कर दिया है ताकि फंड मैनेजर का भी फ़ायदा उठाया जा सके एंड सेक्टोरल फंड पे भरोसा है टेक सेक्टर के लिए तो टेक सेक्टोरल फंड ऐड कर दिया। तो एक कंप्लीट पोर्टफोलियो है, ना इस फंड ना इस पोर्टफोलियो के अंदर कोई अलग से फंड फालतू का ऐड करने की ज़रूरत है और ना ही इस पोर्टफोलियो से कोई भी फंड एग्जिट करने का ज़रूरत है। एकदम कंप्लीट बैलेंस्ड पोर्टफोलियो है। अगर इन्वेस्टमेंट का रेशियो भी हम देखते हैं तो Small Cap में सबसे ज़्यादा है, मिड कैप में उसमें उससे कम है, फ्लेक्सी कैप में उससे कम है, Large Cap में उससे कम है एंड सेक्टोरल फंड में सबसे कम है। एकदम बेहतरीन इन्होंने काम किया है। अगर ग्रो आपको कराना है तो आपको मतलब ज़्यादा जल्दी ग्रोथ चाहिए, ज़्यादा रिटर्न्स चाहिए लंबे टाइम पे, तो आपको इसी टाइप का सीक्वेंस मेंटेन करना होता है। सबसे ज़्यादा स्मॉल, फिर मीडियम, फिर लार्ज, ऐसे ही इन्वेस्टमेंट करनी होती है। अब इन्होंने पूछा है यहाँ पे कि क्या दो हज़ार रुपये और डालने हैं, अलग से कोई फंड ऐड करूँ या इसी में इन्वेस्टमेंट करूँ। तो आपको इसी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए क्योंकि एज आपकी ट्वेंटी फाइव है, मैं मान सकता हूँ कि पंद्रह बीस साल तक तो आराम से इन्वेस्टेड रह सकते हो आप। तो इस दो हज़ार को आप Small Cap में एंड मिड कैप में बराबर बराबर करके इंक्रीज कर सकते हो।
एक बात और, अगर आप इनका फंड सीक्वेंस देखेंगे तो एक आई सी आई सी आई एम सी का है, एक कैनरा रोबेको ए एम सी का है, एक P G I A M C का है, एक पराग पारिख ए एम सी का, एक एक्सिस ए एम सी का। तो इस पोर्टफोलियो के अंदर में सारी ही चीज़ें बेहतरीन तरीके से मेंटेन की गई है। एक तो फंड का सिलेक्शन किया गया है वो बेहतरीन किया गया है। फंड में जो पैसे डाले जा रहे हैं अलग-अलग जो फंड्स हैं उनमें उनमें भी अच्छी सीक्वेंस में डाले जा रहे हैं, अच्छा डाइवर्सिफाइड डाला जा रहा है। ऊपर से जो ए एम सी सेलेक्ट की गई है, ऐसा भी नहीं किया गया है कि कई कई आप पोर्टफोलियो में देखोगे एक पोर्टफोलियो और उसके अंदर एक ही ए एम सी के फंड्स भरे पड़े हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। आपको ए एम सी वाइज भी अलग-अलग ए एम सी के दो तीन ए एम सी के फंड मिलाकर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये काफ़ी अच्छा वाइज डिसीजन होता है। और यहाँ पे तो इन्होंने सारे ही अलग-अलग ए एम सी के फंड लिए, तो बढ़िया पोर्टफोलियो है, कुछ भी चेंज करने की इसके अंदर ज़रूरत नहीं है। इसको आप मेंटेन करिए, इन्वेस्टेड रहिए, पेशेंस रखिए, जो एक्स्ट्रा पैसे आपके पास हैं इन्हीं के अंदर स्प्रेड करके इन्वेस्ट करिए, ये सबसे अच्छी चॉइस होगी। तो ये मेरा व्यू था पोर्टफोलियो के बारे में। आपको क्या लगता है, क्या कुछ चेंजेस करने चाहिए इस पोर्टफोलियो में, नीचे comment करके ज़रूर बताएं। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये मेरे थॉट्स थे, मैंने बता दिए। आप कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन लेने से पहले एक बार खुद से एनालिसिस ज़रूर कर लें।